नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है himanshu Chaudhary और आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए ताकि आने वाली इसी तरह की वीडियोस आपको सबसे पहले मिलती रहें। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे anydesk के बारे में। anydesk एक इतना अच्छा सॉफ्टवेयर है कि आप कहीं भी हों, ज़रूरी नहीं कि आप भारत में ही हों, आप संसार के किसी भी कोने में हों और आप वहाँ बैठकर यदि आप अपना लैपटॉप या अपना कंप्यूटर घर पर भूल गए हैं तो आप वहाँ से बैठे बैठे ही अपना कंप्यूटर या अपना लैपटॉप एक्सेस कर सकते हैं। सेम टू सेम, बिल्कुल ऐसा लगेगा कि आपका कंप्यूटर आपके सामने ही आ गया है। बहुत ही अच्छा सॉफ्टवेयर है। इसको कैसे यूज़ करते हैं इसी के बारे में मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको इस वीडियो के माध्यम से बताया है। दोस्तों बने रहिए वीडियो में, बहुत काम की होने वाली है। और जो लोगों को थोड़ी भी प्रॉब्लम है कि यार ये anydesk क्या होता है, कि यार anydesk को कैसे ऑपरेट करते हैं, कैसे चलाते हैं, मैंने स्टेप बाय स्टेप बहुत ही सरल भाषा में आपको बताया है। आप बने रहिए, पूरा देखिए और आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे अवश्य बताइएगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहले हमें ओपन करना है anydesk। दोस्तों ये कहाँ से डाउनलोड करना होगा इसका मैं एक लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, ये खुल गया है। अब इसमें यहाँ पर एक हमारी आईडी होती है और रिमोट डेस्क में हमको जिस सिस्टम को लेना है उस सिस्टम की हमको आईडी डालनी होती है। ठीक है फ्रेंड्स, this desk में हमारी आईडी होगी और रिमोट डेस्क में जिस सिस्टम को हमें लेना है उसकी आईडी होगी। ठीक है, अब हम चलते हैं दूसरे सिस्टम पर जिसको हमें रिमोट पे लेना है। ठीक है, यानी जिसको हमें एक्सेस करना है। तो इसमें हम जाएंगे स्टार्ट पे और इसमें भी हम anydesk open कर लेंगे। जैसे ही हम anydesk open करेंगे तो यहाँ जो लिखा है this desk, ये हमारी रिमोट आईडी होती है। इस आईडी को हम अपने पहले वाले कंप्यूटर में डालेंगे यहाँ रिमोट डेस्क की जगह में। ठीक है फ्रेंड्स, ये हमने इसमें डाल दिया। डालने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, ये कनेक्टिंग करेगा और कनेक्टिंग करने के बाद ये देखिए दूसरे सिस्टम पर आएगा एक्सेप्ट। यहाँ एक्सेप्ट करते ही ये देखो please wait while for the remote, यानी कि अभी हमारा सिस्टम वेटिंग फॉर इमेज करते ही हमारा ये सिस्टम कनेक्ट हो गया है। अब आप देख सकते हैं मैंने छोटी स्क्रीन में इधर कर दिया है जिससे आपको दिखता रहे कि मैं जो उधर चलाऊंगा वो ही इधर चलता रहेगा। ये देखिए आप रिफ्रेश कर रहा हूँ तो उस सिस्टम पर भी रिफ्रेश हो रहा है। मैं कोई फाइल खोलूँगा तो वो भी इधर खुल जाएगी। ये देखिए, अब आप जो भी हम काम करेंगे वो टोटल हमारा दूसरे सिस्टम पर काम करेगा, यानी बहुत ही आसान है। अब आपको कुछ नहीं करना है। पहले सिस्टम को आप जो सॉरी जो हमने रिमोट पे लिया है उस सिस्टम को अब आप छोड़ दीजिए। हाँ, बस आपको ज़रूरत ये पड़ेगी कि आपको उस सिस्टम से किसी को एक्सेप्ट कराने के लिए कहना होगा। यानी मान लीजिए आपका जो घर पे लैपटॉप है या आपका पीसी है, सिर्फ उसको ऑन करने के बाद एक्सेप्ट करना होगा, बाकी फिर सारा काम आप कहीं से भी ऑल ओवर वर्ल्ड में कहीं से भी कर सकते हैं। इसमें काफ़ी सारे मेन्यू भी दिए हुए हैं, जैसे वाइट बोर्ड का है, यानी कि आप जैसे बोर्ड पे लिखते हैं ना, पेंसिल वगैरह से कुछ खींच सकते हैं, ये सारे काम आप इस पर कर सकते हैं। जो आप यहाँ करेंगे वही दूसरे सिस्टम पर हो जाएगा। और ये इरेजर है, इससे ये मिट जाएगा। तो ये काफ़ी सारे इसके फंक्शन हैं, आप इनको भी यूज कर सकते हैं।
तो दोस्तों है ना आसान, बहुत ही सिंपल है। अब आराम से आप यूज़ कीजिए, आप बेफिक्र होकर कहीं भी जाइए कि आपका लैपटॉप घर पे रह गया है, आपका कंप्यूटर घर पे है, कहीं से भी एक्सेस कीजिए। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।